Hello everyone, very very good morning. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, GK GS की स्पेशल क्लास में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सभी लोग एक बार बताएंगे वॉइस क्लियर आ रही है। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सब लोग देख सकते हो। डेली मॉर्निंग में GK GS की क्लास चलती है साढ़े दस बजे, उसके बाद हिंदी के तीन बजे क्लास चलती है। सब्जेक्ट एबिलिटी एंड रीजनिंग की जो क्लासेस चलती हैं शाम साढ़े छः बजे चलती हैं। इस बार बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड में प्रवेश लेना है तो अभी अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जो भी अपडेट आएँ, जो भी वीडियोस आएँ, उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम से मिलता रहे। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी लोग लाइक कर देंगे सब लोग, और कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो, आप मुझसे बातचीत भी कर सकते हो। ओके, चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है कि संसदीय प्रकार की सरकार में वह बराबर वालों में जो है पहला होता है वह कौन है? राष्ट्रपति, विपक्ष का नेता या निचले सदन का अध्यक्ष या प्रधानमंत्री? संसदीय प्रकार की सरकार में वह बराबर वालों में पहला होता है वह कौन है? बताएंगे सब लोग। तो वो हैं प्रधानमंत्री। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय रुपए का अंतिम बार अवमूल्यन किस वर्ष किया गया था? उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ इक्यानवे या दो हज़ार में? बताइए सब लोग, भारतीय रुपए का अंतिम बार अवमूल्यन किस वर्ष किया गया था? सभी लोग पचास के पचासों प्रश्न का जो है जवाब देंगे। कमेंट बॉक्स में आंसर की लाइन लग जानी चाहिए और पचास में से कितने क्वेश्चन करेक्ट हुआ करते हैं ये भी आप लोग ज़रूर बताया करें। तो भारतीय रुपए का अंतिम बार जो अवमूल्यन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस बैंक में कोई व्यक्ति अपना खाता नहीं खोल सकता है? शहरी सहकारी बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक या अनुसूचित व्यापारिक बैंक। तो वो कौन सा जो बैंक है जहां पे कोई भी व्यक्ति अपना जो है खाता नहीं खोल सकता है? तो भारतीय रिजर्व बैंक में कोई भी व्यक्ति अपना खाता नहीं खुलवा सकता है क्योंकि ये बैंकों का बैंक है, सेंट्रल बैंक है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दूरदर्शन से रंगीन कार्यक्रमों की शुरुआत कब से हुई है? उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ पचहत्तर या उन्नीस सौ चौरासी? बताएंगे सब लोग, दूरदर्शन से रंगीन कार्यक्रमों की शुरुआत कब से हुई है? तो ये हुई है उन्नीस सौ बयासी में। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एकमात्र वेद जो गद्य एवं पद्य दोनों में लिखा है वह कौन सा है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद? फाइव को जवाब देने का प्रयास करेंगे। एकमात्र वेद जो गद्य एवं पद्य दोनों में लिखा है तो वो आपका यजुर्वेद है। ठीक है, सबसे प्राचीन वेद पूछे तो आपका ऋग्वेद हो जाएगा। संगीत का वर्णन किसमें है? सामवेद में है। जादू टोने का वर्णन किसमें है? अथर्ववेद में है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ और स्थित है? कर्नाटक, गुजरात, तमिलनाडु या राजस्थान? सभी लोग बताएंगे कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ और स्थित है?
तो कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र जो स्थित है कर्नाटक में है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गुड फ्राइडे माना जाता है, गुड फ्राइडे कब मनाया जाता है? ईसा मसीह के जो है शहीदी दिवस पर, ईसा मसीह के जन्म दिवस पर, बड़ा दिन होने के कारण या छोटा दिन होने के कारण? तो किस कारण गुड फ्राइडे मनाया जाता है ये आपको बताना है। सेवन का जवाब दीजिए सब लोग। तो गुड फ्राइडे मनाया जाता है ईसा मसीह के शहीदी दिवस पर। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? पोंगल जो है किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? केरल का, असम का, तमिलनाडु का या कर्नाटक का? बताएंगे सब लोग, पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो ये तमिलनाडु का है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कौन करता है? राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, प्रधानमंत्री या गृहमंत्री? बताएंगे सब लोग, पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, सूर्य के विकिरण का जो है पराबैंगनी प्रकाश किसकी परत के कारण पृथ्वी के वायुमंडल में नहीं पहुंच पाता है? ऑक्सीजन, ओजोन, हीलियम या हाइड्रोजन? तो ओजोन परत के कारण पराबैंगनी जो किरणें होती हैं वायुमंडल में नहीं पहुंच पाती हैं। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस चीज़ को अधिक खाने से ही केवल पृथ्वी की अधिक जनसंख्या का भरण पोषण किया जा सकता है? वो कौन सी चीज़ है बताइए सब लोग, जिसका पोषण भरण पोषण जो है किया जा सकता है? भेड़ बकरे का मांस, अंडे, वनस्पति उत्पाद या गोमांस? तो वनस्पति उत्पाद का जो है भरण पोषण किया जा सकता है अधिक जनसंख्या में उपयोग कर करके। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पुरी में जो है रथ यात्रा किसके सम्मान में आयोजित की जाती है? भगवान राम, भगवान शिव, भगवान जगन्नाथ या भगवान विष्णु? पुरी में रथ यात्रा किसके सम्मान में आयोजित की जाती है? सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे सब लोग और शेयर भी कर देंगे। चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तो पुरी में रथ यात्रा किसके सम्मान में आयोजित की जाती है? भगवान जगन्नाथ के सम्मान में आयोजित की जाती है पुरी में रथ यात्रा। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गगन नारंग जिन्होंने लंदन ओलंपिक्स 2012 में कांस्य पदक पाया था, ये किस रूप में प्रसिद्ध हैं? इनका मतलब किस में संबंध है, किस खेल में संबंध है, ये आपको बताना है गगन नारंग का। बताएंगे सब लोग, थर्टीन के जवाब दीजिए सब लोग। तो गगन नारंग का संबंध है एयर राइफल शूटर से। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के जो है पांच स्थायी सदस्य कौन से हैं? कल की क्लास में ये क्वेश्चन मैं करवाया था। फोर्टीन के जवाब देंगे सब लोग। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्य कौन से हैं? चीन, फ्रांस, रूस, यूएसए, यूके। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत के निम्नलिखित किस नगर में दो रेलवे जोन का मुख्यालय है? हुबली, मुंबई, नई दिल्ली या जबलपुर? वो कौन सा नगर है जहाँ पे दो रेलवे जोन का मुख्यालय है?
तो वो है आपका मुंबई। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जनगणना से कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व क्या है? 325 या 372 या 352 या 382। राइट आंसर क्या होगा, जवाब दीजिए सब लोग। सभी को गुड मॉर्निंग भाई, सभी को गुड मॉर्निंग। तो वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जो जनसंख्या घनत्व रहा है 382 रहा है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पुरुष में मरकरी के जो है विषाक्तन से कौन सा रोग होता है, बताइए कौन सा रोग होता है? ब्लैक लंग या मिनीमाता या ताई इताई, इसे इटाई इटाई भी बोला जाता है, या एरसोनिकोसिस, तो इसे मिनीमाता रोग हो जाता है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गुणसूत्रों में होते हैं डीएनए और लिपिड, आरएनए और अमीनो एसिड, डीएनए और प्रोटीन या आरएनए और शुगर। तो गुणसूत्रों में क्या होते हैं? गुणसूत्रों में होते हैं डीएनए और प्रोटीन। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मूत्र का जो पीला रंग होता है वो किसकी मौजूदगी के कारण होता है? पित्त के कारण, कोलेस्ट्रॉल के कारण, लसीका या यूरोक्रोम के कारण। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देंगे। जो मूत्र का जो पीला रंग होता है वो किसकी मौजूदगी के कारण होता है? 19 का जवाब देंगे सब लोग। ये होता है यूरोक्रोम के कारण। किसके कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण होता है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अक्टूबर और नवंबर के महीनों में भारी वर्षा होती है कहाँ? गारो खासी तथा जो है जैंतिया की पहाड़ियों में, छोटा नागपुर पठार में, कोरोमंडल तट पर या मालवा पठार में। तो ये होता है भाई कहाँ? कोरोमंडल तट पर। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जैत जो है किस मौसम में उगाई जाने वाली फसल है? जायद मौसम में उगाई जाने वाली फसल कौन सी है? तरबूज, सोयाबीन, मक्का, पटसन। तो जायद में आपका आ जाएगा तरबूज, ठीक है ना। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एल्टा विस्टा है एक क्या? प्रोग्राम है, सॉफ्टवेयर है, ब्राउजर है या सर्च इंजन? क्या है एल्टा विस्टा? 22 को जवाब दीजिए सब लोग। जैसे गूगल सर्च इंजन है आपका, तो एल्टा विस्टा भी एक जो है सर्च इंजन है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। हीरे का एक कैरेट किसके बराबर होता है? हीरे का एक कैरेट किसके बराबर होता है बताएंगे सब लोग। ये दो सौ एम जी के बराबर होता है। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आहार में लवण का मुख्य उपयोग है क्या? आहार में जो है लवण का मुख्य उपयोग जो है क्या है? जल में भोजन के कणों की विलेयता को बढ़ाना या भोजन के पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना, पकाने की प्रक्रिया को सरल बनाना या भोजन को स्वादिष्ट बनाना। तो आहार में लवण का जो मुख्य उपयोग होता है वो होता है भोजन के पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना। 24 का ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कंप्यूटर में वायरस होता है किसके लिए? कंप्यूटर में जो वायरस होता है वो किसके लिए होता है?
सिलिकॉन पर आक्रमण करने वाला रसायन सूक्ष्म जीव को समेकित परिपथों में बाधा डालता है या वह प्रोग्राम जो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर को हानि पहुंचाता है, तो वही आपका होता है वायरस। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं? आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? यकृत को, अस्थिमज्जा को, प्लीहा को या परिशेषिका को? प्लीहा को कहते हैं। ऑप्शन यहाँ पे सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, तप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह सरलता से मिल जाता है, यह सस्ता और हानिकारक नहीं है, या इसकी विशिष्ट उष्मा अधिक है, या जल को जो है गर्म करना आसान हो जाता है। तप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशिष्ट उष्मा अधिक है। 27 का ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण क्या है? आसंजक बल का अभाव, पृष्ठ तनाव, आपस में मिल नहीं सकते, या जो है तेल की अपेक्षा जल हल्का होता है। तो पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर ना चिपकने का कारण क्या है? 28 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। आसंजक बल का अभाव होता है। 28 का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, आधातुओं में निम्न में से कौन सा गुणधर्म समानतः पाया जाता है? भंगुरता, चालकता, तन्यता या आघातवर्धता। 29 का जवाब दीजिए सब लोग। आधातुओं में निम्न में से कौन सा गुणधर्म समानतः पाया जाता है? तो भंगुरता आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन कौन सा है? Hydrogen, methane, ethanol, butane. तो हाइड्रोजन आपका सही हो जाएगा, हाइड्रोजन, बहुत अच्छे। चलिए, विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है? सभी लोग विटामिन बी टू का अन्य नाम बताएंगे क्या है? थायमिन, हीमोग्लोबिन, राइबोफ्लेविन, डेक्सट्रोस, ये तो होगा ही नहीं। विटामिन बी टू का अन्य नाम है राइबोफ्लेविन, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि उसका श्वसन अंग, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? उसका श्वसन अंग है क्या? 32 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। वातक, जितने लोग जवाब दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, वातक। चलिए, ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंध गवर्नर जनरल थे कौन? ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंध गवर्नर जनरल थे कौन? Lord Cornwallis, Lord William Bentinck, Lord Dalhousie, Lord Ripon. तो वो थे लॉर्ड विलियम बेंटिक। 33 का ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पे देख सकते हो कि संविधान के किस संशोधन द्वारा अनुच्छेद 338 में संशोधन करके अनुसूचित जाति तथा जनजाति आयोग के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया था, वो कौन सा संविधान संशोधन है बताना है आपको।
ये पैंसठवें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथ से निकल गया था? जहांगीर, अकबर, शाहजहां या औरंगजेब? किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथ से निकल गया था? शाहजहां के, ठीक है ना, समय में। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस शासक का काल संगमरमर का काल कहलाता है? जहांगीर का, औरंगजेब का, शाहजहां का या कोई नहीं इनमें से? निम्न में से किस शासक का काल संगमरमर का काल कहलाता है? तो वो शासक है शाहजहां। शाहजहां का शासनकाल संगमरमर का काल कहलाता है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में शामिल एकमात्र महिला मंत्री कौन थी? विजयलक्ष्मी पंडित, सुचेता कृपलानी, सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृता कौर। राइट आंसर क्या होगा? थर्टी सेवन के जवाब दीजिए सब लोग कि स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में शामिल एकमात्र महिला मंत्री कौन थी? राजकुमारी अमृता कौर थी। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, महात्मा गांधी के प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पराई जाने रे के रचयिता हैं कौन? नरसिंह मेहता, वल्लभाचार्य, कबीरदास या सूरदास जी? कौन है इसके रचयिता बताइए। थर्टी एट का जवाब दीजिए सब लोग। इसके रचयिता हैं Narasimha Mehta. Option A correct हो जाएगा। Guilty man of India's partition पुस्तक किसने लिखी है? सभी लोग आंसर करेंगे। Guilty man of India's partition पुस्तक किसने लिखी है? जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, अबुल कलाम आज़ाद, सरोजिनी नायडू। थर्टी नाइन का जवाब दीजिए सब लोग। Guilty man of India's partition पुस्तक किसने लिखी है? डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने लिखी है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया था? शेरशाह के द्वारा, शाहजहां के द्वारा, अकबर के द्वारा या हुमायूं के द्वारा? दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनवाया गया था? शेरशाह के द्वारा बनवाया गया था। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त या कुणाल ने? निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? चंद्रगुप्त ने प्राप्त की थी। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रसिद्ध अमीर खुसरो किसके दरबार में रहे थे? यहाँ पे अमीर होगा, अमरी लिख दिया गया है गलती से। तो ये किसके दरबार में रहे थे अमीर खुसरो? अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में रहे हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वनारोपण प्रक्रिया है वन साफ करने की, और पेड़ लगाने की, पेड़ काटने की, वन संसाधनों को एकत्र करने की। तो वनारोपण प्रक्रिया है किसके लिए बताइए। फोर्टी थ्री के जवाब दीजिए सब लोग। फोर्टी थ्री के जवाब देंगे सब लोग।
तो वनारोपण जो प्रक्रिया है ये है और पेड़ लगाने की, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, बाहरी वायुमंडल में जो है ओजोन की परत हमारी मदद करती है किस रूप में? रेडियो तरंगों का परावर्तन करके रेडियो संचार संभव बनाने में, वायुमंडल का तापमान नियमित करने में, या जो है अंतरिक्ष किरण कणों का अवशोषण करने में, या पराबैंगनी विकिरण का जो है अवशोषण करने में। तो अभी मैंने कराया था ना, 44 का ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ओजोन परत का कारण होता है पराबैंगनी विकिरण का अवशोषण करने में होता है इसका कार्य। मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ क्या होता है? मध्यरात्रि सूर्य का क्या अर्थ होता है? सांध्य प्रकाश, उदयमान सूर्य, बहुत चमकदार चंद्रमा, सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ होता है सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। 45 का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। हड़प नीति के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे में किए गए थे? बताइए सब लोग। तो झांसी, नागपुर व सतारा ये कब्जे में किए गए थे। ओके, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या आंध्र प्रदेश? 47 का जवाब दीजिए सब लोग। तो उत्तर प्रदेश का है, ठीक है ना, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के निम्नोक्त भागों में से किस एक में न्यायपालिका तथा कार्यपालिका के पृथक का प्रावधान है? प्रस्तावना, मूल अधिकार, राज्य के निदेशक जो है आपके सिद्धांत या सातवीं तालिका। 48 का जवाब दीजिए सब लोग। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? कनाडा, इटली, ऑस्ट्रेलिया या दक्षिण अफ्रीका? भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है, यानी कि किस देश से लिया गया है? ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? 50 का जवाब दीजिए। और इसमें एक ऑप्शन मैं और ऐड किए दे रहा हूँ, आप ई मान लीजिए इसको, आर के शंखमुखम चेट्टी, आर के शंखमुखम चेट्टी। तो इसका जो भी राइट आंसर हो आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका जवाब ज़रूर देना, ठीक है। और 50 में से कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हुए हैं ये भी अपना जो है स्कोर ज़रूर बताना। और ऐसी ही डेली क्लासेस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बीएड प्रवेश परीक्षा की जो भी अपडेट आएंगी, जो भी क्लासेस आएंगी, उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम से मिलता रहेगा। Thank you so much, bye bye, take care. मिलते हैं अगली क्लास पे 3 बजे वाली क्लास में।